हेलो फ्रेंड, तो आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Sudo Power पे। और इस एपिसोड के अंदर हम लोग सीखने वाले हैं REST API, जिसके अंदर मैं पहले आपको कॉन्सेप्ट सिखा देता हूँ कि REST API होता क्या है। ठीक है फ्रेंड्स, तो उसका फुल फॉर्म है रिप्रेजेंटेशनल स्टेट ट्रांसफर API. API का फुल फॉर्म तो आपको पता है, एप्लीकेशन प्रोग्राम इंटरफेस। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये एक कॉन्सेप्ट है बैकएंड एप्लीकेशन बनाने का, बैकएंड API बनाने का कॉन्सेप्ट है, जिसके अंदर जब भी हम लोग क्लाइंट मतलब हम लोग जो हम लोग ब्राउज़र में से रिक्वेस्ट करते हैं, मोबाइल में से रिक्वेस्ट करते हैं, वो तो हम लोग जब भी रिक्वेस्ट करते हैं तो कुछ इस तरीके से HTTP request जाती है, जिसके अंदर गेट, पोस्ट, पुट और डिलीट कुछ इस तरीके से अलग अलग HTTP request होता है जो सर्वर के अंदर जाता है। सर्वर वो रिक्वेस्ट को अलग अलग तरीके से समझता है और कुछ इस तरीके से जेसन रिस्पॉन्स देता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये जो कॉन्सेप्ट है ये हम लोग कोई भी लैंग्वेज के अंदर बना सकते हैं, जावा के अंदर बना सकते हैं, नोड जेएस के अंदर, PHP के अंदर, पाइथन के अंदर। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये सीरीज़ के अंदर हम लोग Python Flask यूज़ कर रहे हैं, तो Python Flask का यूज़ करके हम लोग ये पूरा रेस्ट एप्लीकेशन बनाने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका कॉन्सेप्ट ऐसा है कि जब हम लोग गेट करते हैं, GET API जनरली हम लोग जब भी कॉल करते हैं तो वो क्या करता है, तो हम लोग को हमेशा डेटा ला के देता है। ठीक है, जितना भी यूज़र का डेटा होगा वो डेटा ला के देगा। उसके बाद होता है पोस्ट, तो पोस्ट का मीनिंग क्या होता है, तो डेटा ऐड करना। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये जो REST API है वो मतलब उन्होंने ऐसा एक आप रूल बोल सकते हो या फिर प्रोटोकॉल आप ऐसा बोल सकते हो कि जिसके अंदर जब भी हम लोग गेट करते हैं तो हम लोग को रिकॉर्ड मिलता है। पोस्ट के अंदर रिकॉर्ड हम लोग ऐड कर सकते हैं, पुट के अंदर जो भी रिकॉर्ड होगा मतलब यूज़र का रिकॉर्ड, प्रोडक्ट का रिकॉर्ड, जो भी रिकॉर्ड होगा, जो भी API होगा, तो पुट के अंदर हम लोग रिकॉर्ड को अपडेट कर सकते हैं, प्रोडक्ट को अपडेट कर सकते हैं और डिलीट के अंदर प्रोडक्ट, यूज़र जो भी API होगा उसके अंदर हम लोग डिलीट कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो इन शॉर्ट गेट के अंदर सारे रिकॉर्ड मिलेंगे, पोस्ट के अंदर रिकॉर्ड ऐड कर सकते हैं, पुट के अंदर अपडेट कर सकते हैं, डिलीट के अंदर हम लोग रिकॉर्ड को डिलीट कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो कुछ इस तरीके से ये कॉन्सेप्ट होता है। तो यही कॉन्सेप्ट का हम लोग अभी यूज़ करके फ्लैश के अंदर REST API बनाने वाले। तो अभी हम लोग डायरेक्टली प्रैक्टिकल स्टार्ट करते हैं तो आपको आइडिया आ जाएगा। तो फ्रेंड, अगर आपने मेरा पिछला एपिसोड देखा होगा तो उसके अंदर कुछ इस तरीके से हम लोगों ने पूरा पाइथन का जो फ्लैश एप्लीकेशन है वो सेटअप किया था यूजिंग पोएट्री। ठीक है, तो उसके अंदर हम लोगों ने app.py बनाया था और उसके अंदर कुछ इस तरीके से हम लोगों ने कोड लिखा था। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो ऐप डॉट राउट हम लोग को मिलता है और इसके अंदर हम लोगों ने खाली राउट डिफाइन किया है। ठीक है, इसके अंदर हम लोगों ने मेथड डिफाइन नहीं किया है, तो बाय डिफ़ॉल्ट वो GET API बनाता है। तो इसके अंदर फिलहाल तो हम लोग डिफाइन कर देते हैं मेथड। तो अभी हम लोग कौन सी API बनाने वाले हैं, GET API, जो क्या करता है हमेशा हम लोग को रिकॉर्ड ला के देता है। ठीक है, तो इसके अंदर फिलहाल तो मैं इसको अपडेट कर देता हूँ मैसेज और इसके अंदर लिख देता हूँ GET API कॉल, ठीक है। तो फिलहाल तो मैं उसके अंदर अभी कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं कर रहे हैं हम लोग, खाली हम लोग यहाँ पे API बनाएंगे और उसको हम लोग कॉल करेंगे। और इसको मैं नाम दे देता हूँ, फंक्शन को मैं नाम दे देता हूँ गेट प्रोडक्ट्स। तो ये सिंपल फंक्शन का नाम है, वो तो कॉल होने वाला है कब, जब हम लोग ये API कॉल करेंगे तब। तो फंक्शन का नाम आप कुछ भी रख सकते हो, लेकिन जब आप राउट डिफाइन करोगे तो कंपलसरी आपको पहले कुछ इस तरीके से जो फ्लैस्क है उसका कुछ इस तरीके से ऑब्जेक्ट बनाना है, फिर एट द रेट करके ऐप ये जो जो भी वेरिएबल होगा वही आपको यूज़ करना है और डॉट राउट फंक्शन आपको यूज़ करना है। और इसके अंदर आप राउट डिफाइन करो, आपका जो भी API बनाना होगा। फिलहाल तो मुझे प्रोडक्ट की API बनाना है तो इसलिए मैंने इसके अंदर प्रोडक्ट लिखा है। अगर आपको ऑर्डर की API बनाना है तो ऑर्डर लिखो, फिर यूज़र की API बनाना है तो यूज़र लिखो, ठीक है। तो डिपेंड करता है जैसे हमारी रिक्वायरमेंट होगी उस हिसाब से हम लोग इसके अंदर कंटेंट लिखते हैं। तो फिलहाल तो हम लोग इसको करते हैं सेव और इसको हम लोग रन करते हैं। पहले तो आपको मेन फोल्डर के अंदर चले जाना है और इसके अंदर हम लोग कमांड क्या लिखते हैं, पोएट्री रन फ्लैश रन, और इसको मैं डिबग मोड में रन कर देता हूँ। तो बार बार हम लोग को स्टार्ट स्टॉप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसको मैं कर देता हूँ रन। तो फ्रेंड हमारा जो API है वो रन हो गया है। कौन से URL है, तो ये URL पे रन हो गया। तो ये URL हम लोग अभी यूज़ करेंगे ये एप्लीकेशन को और ये जो GET API है उसको कॉल करने के लिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी कॉल करने के लिए मैं फ्रंट एंड नहीं बना रहा हूँ, मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ पोस्टमैन। तो पोस्टमैन क्या है, कैसे आपको इंस्टॉल करना है, तो वो ऑलरेडी मैंने जो JavaScript का जो सीरीज़ है उसके अंदर मैंने डिस्क्राइब किया है। तो एपिसोड नंबर 218 आप देख सकते हो, इसके अंदर मैंने काफ़ी अच्छे से डिस्क्राइब किया है कि किस तरीके से आप पोस्टमैन वगैरह वो सब यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आपने JavaScript वाली सीरीज़ या फिर ये एपिसोड नहीं देखा है तो वो देख लो, तो आपके अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। तो कंपनी में भी जब हम लोग API डेवलप करते हैं तो हमेशा हम लोग पोस्टमैन के अंदर ही उसको टेस्ट करते हैं, उसके बाद वो फ्रंट एंड डेवलपर के पास जाता है, ठीक है। तो पोस्टमैन का जो यूज़ है वो भी आपको सीखना है। तो इसके अंदर सिंपल है, यहाँ से आप जो भी आपकी मेथड होगी, फिलहाल तो हम लोगों ने गेट मेथड बनाया, तो गेट चूज़ करो, इसके अंदर जो हमारा सर्वर का URL है वो लिखो। तो 127 जो एड्रेस है तो उसके बजाय आप आप देख सकते हो यहाँ पे 127.0.0.1 आ रहा है। तो ये लोकल होस्ट ही होता है। लोकल होस्ट मतलब जो हमारा लोकल computer है उसका वो आईपी एड्रेस होता है। तो अभी हम लोग आ जाते हैं पोस्टमैन के अंदर और यहाँ पे आप इन शॉर्ट लोकल होस्ट लिख सकते हो, पोर्ट नंबर जो भी आपका होगा वो, और स्लैश करके हमारा जो API है प्रोडक्ट्स। और मैं इसको जैसे ही सेंड करूँगा तो सर्वर पे रिक्वेस्ट जाएगी, किसके पास जाएगी, हमारे पाइथन एप्लीकेशन के पास यहाँ पे रिक्वेस्ट आएगी। और सिंपल हम लोगों ने यहाँ से जेसन रिटर्न किया है मैसेज, और मैसेज के अंदर कुछ इस तरीके से GET API कॉल्ड, तो वही रिस्पॉन्स हम लोग को यहाँ पे मिल गया, ठीक है। तो ये सिंपल हम लोगों ने GET API बनाया जिसके अंदर कुछ इस तरीके से हम लोग को मैसेज मिल रहा है। तो नेक्स्ट अभी हम लोग बनाते हैं POST API। तो इसको मैं करता हूँ कॉपी, इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे सिंपल मैं मेंशन कर दूंगा पोस्ट, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, मतलब मैसेज में अपडेट कर देता हूँ POST API कॉल्ड। और ये जो फंक्शन का नाम है ये भी आपको अपडेट करना है, ठीक है, अदरवाइज आपकी एरर आएगी। तो जनरली हम लोग जो POST API है उसके अंदर क्या करते हैं, प्रोडक्ट सॉरी रिकॉर्ड जो होता है वो ऐड करते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे मेथड का नाम रख दिया ऐड प्रोडक्ट, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी हम लोग इसके अंदर database ऑपरेशन या फिर रिकॉर्ड ऐड करना वो सब हम लोग नहीं कर रहे हैं, हम लोग खाली API बनाते कैसे हैं, गेट पोस्ट, वो API हम लोग बनाना सीख रहे हैं, सिंटेक्स हम लोग सीख रहे हैं, ठीक है, और उसको कॉल कैसे करेंगे हम लोग पोस्टमैन के अंदर वो सीख रहे हैं। तो इसको मैं कर देता हूँ सेव और फिर से आ जाते हैं पोस्टमैन के अंदर। यहाँ से मैं उसको कर देता हूँ, यहाँ पे मैंने राइट क्लिक किया और डुप्लीकेट हम लोग बना लेते हैं, लेकिन अभी हम लोग को गेट नहीं करना है, क्या करना है, पोस्ट। तो सिंपल यहाँ से पोस्ट चूज़ करो और ये जो API है इसको हम लोग करते हैं सेंड। सेंड मतलब वो रिक्वेस्ट सेंड करेगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ रहा है POST API कॉल्ड, और अगर आप इसके अंदर जाओगे तो आपको इसके अंदर दिखेगा post slash product API call हुई है, ठीक है। उसी तरीके से हम लोग बना सकते हैं डिलीट की API, फिर आ, पोस्ट की, आ, पुट की API, पुट मतलब अपडेट। तो पहले हम लोग पुट बना लेते हैं, फिर यहाँ पे डिलीट, और इसके अंदर मैं लिख देता हूँ PUT API कॉल, इसके अंदर मैं लिख देता हूँ डिलीट API कॉल, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हो ये जो राउट का जो नेम है उसके अंदर कुछ भी चेंजेस नहीं हो रहा है, ठीक है। खाली हम लोग चेंज किसके अंदर कर रहे हैं, मेथड के अंदर, मेथड के अंदर। तो जो मेथड फ्रंट एंड से यहाँ यहाँ से जो भी हम लोग मेथड स्पेसिफाई करेंगे तो वो मेथड वो यहाँ पे चेक करता है। पहले तो राउट चेक करेगा, राउट मिल गया, उसके बाद वो मेथड चेक करेगा, जो भी मेथड मैच होगा तो वो पर्टिकुलर ब्लॉक सिंपल एग्जीक्यूट होने वाला है। तो अभी हम लोगों ने पुट और डिलीट API डिफाइन किया है, तो वो हम लोग अभी कॉल कर लेते हैं। तो पोस्ट तो हो गया है, इसी को हम लोग अभी बनाते हैं डुप्लीकेट टैब, और इसके अंदर हम लोग पुट चूज़ कर लेते हैं और इसको मैं करता हूँ सिंपल सेंड। तो जो रिस्पॉन्स है, रिस्पॉन्स तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो पाइथन है उसके अंदर एरर आ रही है कि ऐड प्रोडक्ट ऑलरेडी डिफाइन है। तो मैंने जैसे बोला कि ये जो फंक्शन है उसको भी आपको अपडेट करना है, ठीक है, मतलब नाम चेंज करना है। तो पुट का, पुट के अंदर क्या करते हैं हम लोग, रिकॉर्ड अपडेट करते हैं। तो फंक्शन का नाम आप रख सकते हो अपडेट प्रोडक्ट, और डिलीट के अंदर तो सिंपल है हम लोग करते हैं डिलीट, या फिर आप रिमूव भी लिख सकते हो। तो इसके अंदर आप इसे रिमूव नहीं लिख सकते हो, ठीक है, तो वो स्टैंडर्ड के हिसाब से वो काम नहीं करेगा। तो आप देख सकते हो इसके अंदर गेट है, पोस्ट है, पुट है, पैच है, डिलीट है, हेड है, ऑप्शन। तो इतने सारे जो मेथड्स है वो आप इसके अंदर डिफाइन कर सकते हो। आप जो चाहो वो आप इसके अंदर नहीं लिख सकते, ठीक है, इतना याद रखना। ये जो राउट का नाम है फिर फंक्शन का नाम है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, वो तो आप कुछ भी लिख सकते हो। तो डिलीट अभी हम लोग कॉल करते हैं, तो इसी का मैं बना लेता हूँ कॉपी, डुप्लीकेट टैब, और इसके अंदर फिर आपको चूज़ करना है डिलीट, और अभी मैं इसको सेंड करता हूँ तो डिलीट API कॉल हो गई, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हमारा रेस्ट एप्लीकेशन कॉल करता है। तो फ्रेंड इसके अंदर और एक चीज़ मैं आपको सिखा देता हूँ। तो इसके अंदर जब भी हम लोग POST API कॉल करते हैं तो मतलब हम लोग प्रोडक्ट ऐड करते हैं, मतलब फ्रंट एंड से कुछ डेटा सर्वर के पास जाता है, ठीक है। जैसे हम लोग इमेज अपलोड कर रहे हैं या फिर प्रोडक्ट ऐड कर रहे हैं तो प्रोडक्ट का नाम, प्राइस वगैरह वो सब हम लोग को सर्वर पे मिलेगा। तो वो डेटा हम लोग को मिलेगा कैसे, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं फ्लैश के अंदर आता है रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट। तो ये रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट के अंदर हम लोग को जो भी डेटा हम लोग फ्रंट एंड से भेजेंगे वो डेटा हम लोग को सर्वर पे मिलता है। तो अभी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, एक वेरिएबल डिक्लेयर कर देता हूँ रिक्वेस्ट डेटा, और ये जो रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट है उसके अंदर हम लोग को मेथड मिलती है गेट अंडरस्कोर जेसन करके, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी हम लोग API के साथ हम लोग खेल रहे हैं तो जेसन डेटा ही हम लोग सर्वर पे भेजेंगे और सर्वर से हम लोग को जेसन डेटा ही मिलने वाला है, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल जो डेटा हम लोग रिक्वेस्ट करेंगे वही डेटा हम लोग सिंपल यहाँ पे फिर से रिटर्न कर देते हैं और कॉमा करके आप यहाँ पे जो भी रिस्पॉन्स सेंड करना चाहते हो वो आप सेंड कर सकते हो। जैसे जनरली जो रिस्पॉन्स होता है वो हम लोग को क्या मिलता है यहाँ पे आप देख सकते हो 200। उसी तरीके से जो स्टेटस है उसके बहुत सारे टाइप आते हैं, 20, ये तो बाय डिफ़ॉल्ट 200 होता है। उसी तरीके से 201, 202, 203, 4, मतलब जिस हिसाब से ऑपरेशन होता है उस हिसाब से हम लोग रिस्पॉन्स भेज सकते हैं। तो जनरली जब भी हम लोग रिकॉर्ड ऐड करते हैं तो एक नया रिकॉर्ड बना तो मतलब क्रिएट हुआ, ठीक है। तो इन शॉर्ट अगर हम लोग को क्रिएट रिस्पॉन्स सेंड करना हो तो आप 201 भी सेंड कर सकते हो या फिर 200 भी सेंड कर सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको दिखाने के लिए फ़िलहाल मैं यहाँ पे रख देता हूँ 201, तो आपको आइडिया आएगा। तो अभी मैं इसको करता हूँ सेव, और अभी हम लोग जाते हैं POST API के अंदर और सर्वर के अंदर हम लोग को जेसन डेटा भेजना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो कोई भी डेटा आप नहीं भेज सकते, हम लोग फिलहाल API के अंदर काम कर रहे हैं तो हम लोग फिलहाल जेसन डेटा ही सेंड करते हैं। तो बॉडी के अंदर जाना है, उसके अंदर यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है, इसमें से आपको चूज़ करना है रो और इसमें से आपको चूज़ करना है जेसन, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल जेसन डेटा आपको पास करना है। तो प्रोडक्ट के अंदर यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पार्ले जी, उसके बाद उसकी प्राइस, तो प्राइस में रख देता हूँ हंड्रेड, सॉरी टेन, और इसको हम लोग करते हैं सेंड। तो रिस्पॉन्स में हम लोग को सेम मिलना चाहिए डेटा जो हम लोगों ने सेंड किया वही यहाँ पे मिला, ठीक है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा चेंज कर देता हूँ तो आपको थोड़ा आइडिया आएगा कि सर्वर के अंदर रिक्वेस्ट कैसे जा रही। और इसके अंदर मैं आ, एक की ऐड कर देता हूँ जैसे मैसेज, और इसके अंदर मैं लिख देता हूँ प्रोडक्ट एडेड, और इसको हम लोग सेव करते हैं। फिर से हम लोग यहाँ पे रन करते हैं। तो फ्रेंड आप देख सकते हो एक नई की यहाँ पे ऐड हो रहा है। तो इन शॉर्ट सर्वर पे आपको जो भी डेटा मिला, फिर उसके साथ आपको जो भी ऑपरेशन करना है, आपको database में स्टोर करना है, आपको की ऐड करना है, तो जो भी हमारे रिक्वायरमेंट होगी उसके हिसाब से हम लोग सारे ऑपरेशन किसके अंदर, पोस्ट के अंदर कर सकते हैं। पोस्ट के अंदर मतलब ये जो लॉजिक है इसके अंदर आप तो वो तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। सर्वर का फ्लैश का काम क्या है, तो आपको राउट डिफाइन करके देने का, और जो भी यूज़र ने रिक्वेस्ट किया होगा वो डेटा आपको ला के दे देगा। फिर उसके बाद आपको वो डेटा के साथ जो भी करना हो, जो भी यहाँ से रिस्पॉन्स सेंड करना हो, वो आप कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये 201 जो था आप देख सकते हो यहाँ पे 201 क्रिएटेड। तो ये मतलब मैंने जैसे बोला कि जो ब्राउज़र है, जो इंटरनेट जैसे काम करता है, एच टी टी पी जो काम करता है, उसके अंदर मतलब रूल्स है। ठीक है, तो 200 पे वो ओके बताता है, 201 पे वो क्रिएटेड बताएगा। ठीक है, तो मतलब जिस हिसाब से हमारे रिक्वायरमेंट होगी उस हिसाब से हम लोग यहाँ से रिस्पॉन्स जो कोड है वो सेंड कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी आ, ये जो पोस्ट हो गया, उसी तरीके से पुट, तो पुट के अंदर भी हम लोग को सेम कुछ इस तरीके से हम लोग जो डेटा है वो ले सकते हैं। लेकिन ये जो गेट है, गेट के अंदर आप कोई भी डेटा सर्वर के अंदर सेंड नहीं कर सकते। ठीक है फ्रेंड्स, तो बॉडी के अंदर आप जाओगे और इसके अंदर रो के अंदर और जेसन के अंदर, और यहाँ पे हम लोग सिंपल यहाँ पे लिख देते हैं नेम, और इसके अंदर मैं लिख देता हूँ पेंसिल, और इसको हम लोग सेंड करते हैं। तो फिलहाल तो कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन हम लोग ये जो रिक्वेस्ट डेटा है इसको करते हैं कॉपी पेस्ट, और इसको हम लोग प्रिंट करके देखते हैं यहाँ पे, या फिर हम लोग उसको हम लोग डायरेक्टली यहाँ से रिटर्न करते हैं। रिक्वेस्ट डेटा सेव करते हैं, रन करके देखते हैं, सेंड। तो आप देख सकते हो गेट के अंदर भी हम लोग मतलब रिक्वेस्ट डेटा सेंड कर सकते और उसको गेट भी कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये सर्वर के मतलब सर्वर टू सर्वर डिपेंड करता है, लेकिन जनरली जो मैंने कॉन्सेप्ट बताया, ठीक है, तो REST API के अंदर जब भी हम लोग गेट करते हैं तो हम लोग सर्वर के अंदर कोई भी डेटा हम लोग ऐसे सेंड नहीं करते। तो जनरली हम लोग सर्वर से डेटा खाली लेते हैं। ठीक है, तो गेट के अंदर हम लोग को रिकॉर्ड लेना है, पोस्ट के अंदर हम लोग रिकॉर्ड ऐड कर सकते हैं, पुट के अंदर रिकॉर्ड को अपडेट कर सकते हैं, डिलीट के अंदर डिलीट कर सकते हैं। ठीक है, तो वो आगे हम लोग सीखेंगे प्रोडक्ट ऐड करना, डिलीट करना डायरेक्टली database के अंदर। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से आप रिक्वेस्ट डेटा ले सकते हो। तो इसके अंदर और एक कॉन्सेप्ट आता है जिसके अंदर हम लोग URL के अंदर डेटा भेज सकते हैं, जिसको हम लोग क्वेरी Param बोलते हैं। ठीक है, तो जब भी हम लोग जनरली डिलीट करते हैं तो कौन सा प्रोडक्ट डिलीट करना है, तो उसके लिए हम लोग सिंपल हम लोग को प्रोडक्ट की आईडी चाहिए, प्रोडक्ट का तो पूरा डेटा हम लोग को नहीं चाहिए। तो उस केस में हम लोग कुछ इस तरीके से URL के अंदर आईडी भेजते हैं और ये आईडी आप सिंपल डायरेक्टली फंक्शन के अंदर लिख सकते हो। और ये जो आईडी है वही हम लोग इसके अंदर कॉन्कैट करके भेज देते हैं। प्लस करके मैंने रख दिया, सेव करते हैं और इसको अभी हम लोग रन करके देखते हैं। तो सिंपल जाते हैं डिलीट के अंदर, तो URL के अंदर आप देख सकते हो प्रोडक्ट स्लैश और स्लैश के बाद यहाँ पे आ, जो एंगल ब्रैकेट है उसके अंदर आईडी मैंने लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये की हो गया। तो इसके अंदर इन शॉर्ट स्लैश के बाद आप कोई भी वैल्यू पास कर सकते हो। तो इसके अंदर जैसे प्रोडक्ट की आईडी समझो कुछ इस तरीके से है और इसको मैं करता हूँ सेंड, तो सर्वर पे रिक्वेस्ट गया, ठीक है। तो उसने इसके अंदर जो भी पास किया होगा, मतलब स्लैश के बाद जो भी हम लोगों ने पास किया होगा, तो वो डायरेक्टली ये जो आईडी वेरिएबल है इसके अंदर स्टोर हो जाएगा। फिर आप इसके अंदर जो भी प्रोडक्ट डिलीट का लॉजिक है वो आप लिख सकते हो और उसके बाद जो भी मैसेज है वो आपको जैसे भी आपको रिटर्न करना होगा वो आप मैसेज यहाँ से रिटर्न कर सकते हो। फिलहाल तो हम लोगों ने आईडी पास किया, आईडी यहाँ पे गेट किया और उसी को हम लोगों ने रिटर्न कर दिया, ठीक है। तो जो वैल्यू आपने यहाँ से पास किया था वही वैल्यू हम लोग यहाँ से रिटर्न कर रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो कुछ इस तरीके से हम लोग REST API बना सकते हैं, गेट, पोस्ट, पुट और डिलीट, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये जो जनरली ये जो GET API है इसके अंदर खाली प्रोडक्ट्स है, मतलब इसके अंदर सारे प्रोडक्ट मिलेंगे, ठीक है। लेकिन हम लोग को खाली एक ही प्रोडक्ट की सारी डिटेल चाहिए तो क्या करोगे, तो हम लोग जो प्रोडक्ट की डिटेल चाहिए उसके हम लोग आईडी सर्वर पे भेजेंगे, ठीक है। तो उस केस में और एक API बनेगा, तो स्लैश इसके बाद सिंपल आपको क्या पास करना है तो आईडी, ठीक है। तो वही आईडी का डेटा यूज़र को सिंपल मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने मतलब जो भी आईडी है और यहाँ पे मैं मैसेज अपडेट कर देता हूँ, तो आपको आईडी आएगा कि कौन सी API कॉल हो रही, खाली गेट हो रही कि गेट बाय आईडी वाली भी हो रही। तो इसको मैं अपडेट कर देता हूँ get by ID product API, और यहाँ पर भी मैं अपडेट कर देता हूँ get by ID API called, और इसके अंदर जो आईडी हम लोगों ने पास की है उसको हम लोग सिंपल यहाँ से फ़िलहाल हम लोग रिटर्न कर देते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी मैं database के साथ यहाँ पे कनेक्शन वगैरह वो सब नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। हम लोग खाली कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं, get API, put API, post API, मतलब REST API का कॉन्सेप्ट अभी हम लोग यहाँ पे सीख रहे हैं। तो अभी मैं करता हूँ इसको सेव और अभी फिर से हम लोग गेट के अंदर जाते हैं और इसको मैं करता हूँ सेंड। तो अभी क्या होगा, सिंपल ये जो ऊपर वाली जो API है वो API कॉल होगा, लेकिन यूज़र को क्या चाहिए, एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट का डेटा चाहिए। तो उस सिचुएशन में वो क्या करेगा, ये वाली API कॉल करेगा। तो इसको मैं राइट क्लिक करके इसको डुप्लीकेट बना लेते हैं और स्लैश समझो अभी ये जो प्रोडक्ट है थ्री फोर थ्री फोर इसका मुझे डेटा चाहिए, तो सिंपल ये स्लैश करके मैं वो प्रोडक्ट का आईडी पास करूँगा और यहाँ से मैं जब भी सेंड करूँगा तो मुझे वो जो तो आप देख सकते हो इसके अंदर यहाँ पे आईडी आ रहा है और गेट बाय आईडी करके भी आ रहा है। मतलब यहाँ पे अभी कौन सी API कॉल हुई, तो गेट बाय आईडी वाली API. ठीक है फ्रेंड्स, तो कुछ इस तरीके से हम लोग REST API बनाते हैं और कुछ इस तरीके से हम लोग मेथड का, अलग-अलग मेथड का हम लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और जैसा हम लोग का मतलब रिक्वायरमेंट होगा उस हिसाब से हम लोग मेथड वाइज लॉजिक अलग-अलग हम लोग डिफाइन करते हैं। पोस्ट के अंदर हम लोग प्रोडक्ट ऐड करेंगे, पुट के अंदर प्रोडक्ट हम लोग अपडेट करेंगे, डिलीट के अंदर प्रोडक्ट डिलीट करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो, तो फ्रेंड फिलहाल के लिए इस एपिसोड के अंदर इतना ही। तो अभी मैंने आपको ये जो प्रैक्टिकल करवाया काफ़ी सिंपल है, तो इसकी आपको अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो और ये जो, ये जो भी कोड है वो आपको गिटहब के अंदर ज़रूर ज़रूर ऐड करना है। तो गिटहब अगर आपने मेरा जो गिटहब वाला जो सीरीज़ है वो अगर नहीं देखा हो तो वो देख लो। Playlist के अंदर सिंपल आपको जाना है और यहाँ से आपको ये जो गिटहब की जो Playlist है वो मिल जाएगी। ठीक है, तो ये जो मेरा प्रोजेक्ट है, मतलब जो अभी मैंने ये जो कोड करवाया आपको, तो वो मैंने pythonflask MySQL demo करके जो रिपो है उसके अंदर मैंने फ़िलहाल ऐड किया हुआ है। तो ये डेमो के अंदर आप देख सकते हो। तो मैंने ऑलरेडी मतलब गिट रिपो सब मैंने ऐड करके रखा है। तो वो ऐड कैसे करना है, कैसे कमिट करना है, तो वो इसके अंदर आपको पता चल ही जाएगा। अगर मैं आपको फिर से यहाँ पे बताने जाऊँ तो पूरा टाइम वेस्ट होगा। तो फ़िलहाल तो ये जो फाइल है वो मैं गिट के अंदर कमिट कर देता हूँ। तो मतलब अगर आपको किसी को चाहिए ये फाइल तो आप डायरेक्टली उसको ले सकते हो। तो फीचर मैंने फ़िलहाल ऐड किया REST API और इसको मैं कर देता हूँ पुश। ठीक है फ्रेंड्स, तो गिट के अंदर वो पुश हो जाएगा। इसके अंदर मैं कर देता हूँ रिफ्रेश। तो फ्रेंड आप देख सकते हो REST API वाला जो कमिट है यहाँ पे आ गया है और इसके अंदर जो भी हमारे चेंजेस थे वो आप देख सकते हो। यहाँ पे सीधा डायरेक्टली जो फाइल है मेन फोल्डर के अंदर app.py, तो इसके अंदर आपको जो कोड हम लोगों ने किया वो मिल जाएगा। और ये जो URL है वो शेयर वो मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर डिस्क्रिप्शन के अंदर शेयर कर दूँगा, तो वहाँ से आप ले सकते हो। ठीक है, तो आपको ये जो कोड है इसकी एकदम अच्छे से प्रैक्टिस करना है। ठीक है, तो अभी प्रैक्टिस करोगे तो आगे आने वाले एपिसोड में आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। ठीक है, तो मैं जैसे जैसे सिखाता हूँ, ठीक है, मैंने अगर GET API सीखा तो तुरंत आपको वीडियो वहीं पे पॉज करना है, इतना जो कोड है वो लिखो और उसको तुरंत रन करके चेक करो, पोस्टमैन के अंदर रन करके चेक करो। ठीक है, जब तक वो होता नहीं है तब तक आपको फिर नेक्स्ट POST API पे जाना ही नहीं। ठीक है, तो इस तरीके से आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको अच्छे से आपकी प्रैक्टिस भी होगा। ठीक है, और अच्छे से आपको समझ में भी आएगा। तो फ्रेंड फिलहाल के लिए इस एपिसोड में इतना ही। Thank you.